जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं Majorly Right. कुछ समय पहले Arunachal Pradesh में कई जगह को चीन ने रीनेम कर दिया था, यानी कि उसका नया नाम दे दिया, चाइनीज नेम दे दिया, क्योंकि china क्लेम कर रहा है कि जो Arunachal Pradesh है, ये ऐसा china का क्लेम है कि जो Arunachal Pradesh है एक्चुअली Arunachal Pradesh नहीं है, वो सदर्न Tibet है भाई। Arunachal Pradesh is actually southern Tibet और ये चीन की टेरिटरी है। इसलिए जब भी, भी कोई पब्लिक फिगर Arunachal Pradesh जाता है तो चीन को बहुत खाज खुजली होती है, चीन बहुत बरनौल का इस्तेमाल करता है और चीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। दोस्तों, इसकी शुरुआत होती है माओ त्से तुंग से, जिसको कहा जाता है फादर ऑफ मॉडर्न china, जो कम्युनिज्म लेकर आया, रेवोल्यूशन करी, ये सब। तो माओ त्से तुंग ने अपनी डायरीज में लिखा था कि ये ओरिजिनली china ऐसा था और हमें वैसा ही करना चाहिए। तो लाल फौज लग गई। इसमें करीब तेईस चौबीस देश हैं दोस्तों, तेईस चौबीस देश हैं जिसके साथ china की लगी पड़ी है, इनकी टेरिटरी क्लेम करता है china. रूस का एक पोर्ट है व्लादिवोस्टॉक, भाई साहब वो रशिया के अंदर पोर्ट को भी क्लेम करता है china. china मंगोलिया का हिस्सा क्लेम करता है, भारत का हिस्सा क्लेम करता है, नेपाल का हिस्सा क्लेम करता है, पाकिस्तान का क्लेम करने लगा, क्लेम करने से पहले ही पाकिस्तान ने पकड़ के china को दे दिया, बोला लो मुंह बंद करो। तो आज की तारीख में भी बिल्कुल दो दर्जन तकरीबन देश हैं पूरी दुनिया में जिसका हिस्सा, जिसकी टेरिटरी china कोवेट करता है और क्लेम करता है। और हंसी की बात तो यह है और आश्चर्य के बात भी है कि china का बॉर्डर एक्चुअली सिर्फ बारह देशों से लगता है और क्लेम करता है चौबीस देशों का। तो जरूरी नहीं है कि china क्लेम करे आपकी जमीन और आपका बॉर्डर चीन से लगता हो, दो देश छोड़ के तीसरे देश का भी china क्लेम कर सकता है और कर भी रहा है। एनीवे, भारत ने जवाबी कार्रवाई में यह बोला है कि तीस जगह हैं तिब्बत में जिसको भारत रीनेम करने वाला है। तुमने अरुणाचल का करा, कोई बात नहीं, हम तिब्बत का करेंगे। अब यह सिर्फ रीनेमिंग है, ये सिर्फ नामकरण है, या दोबारा नए तौर से नामकरण करना, क्या वो है ये? नहीं। क्या सिर्फ ये है कि आपने हांगकांग को हनुमानगढ़ बोल दिया, which is not in Tibet by the way, ठीक है, या जो लासा है जो Tibet की कैपिटल है उसको आपने लक्ष्मणपुर बोल दिया, you can do that. लेकिन इसका इंटेंट कुछ और है दोस्तों, इसका इंटेंट बड़ा सीरियस है। china को जो सबसे ज्यादा टची, जो china की, जो, जिसको कहते हैं ना एक तो रेड लाइन होती है किसी भी देश की, यानी कि अगर आपने ये कर दिया तो फिर वो देश तिलमिला जाता है, फिर वो रिएक्ट करता है। उसके पहले वो देश चुप रहेगा, कंडेम करेगा, डिमार्श होंगे, ये होगा वो होगा, लेकिन अगर आपने वो रेड लाइन क्रॉस करी, वो लक्ष्मण रेखा क्रॉस करी, तो फिर वो जो देश है वो हिट बैक करता है। china की जो रेड लाइन है, जो china की लक्ष्मण रेखा है दोस्तों, वो है द वन china पॉलिसी. ये वन china पॉलिसी क्या है? वन china पॉलिसी एक सोवरेनिटी को लेके, खुद मुख्तारी को लेके, संप्रभुता को लेके china की पॉलिसी है कि ये सब इलाके china के हैं, ताइवान और तिब्बत, बोल मत देना इसके खिलाफ।
शिंजियांग बोल मत देना है। तो अगर आपने बोल दिया कि अलग देश है, ईस्ट तुर्कमेनिस्तान फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई और nomenclature, China gets very very upset. अच्छा, जब china ने अरुणाचल के कई जगहों के नाम बदले और उनको चाइनीज नेम दिए, तो Chinese newspapers like the Global Times they declared it a big victory for China कि देखो हमने सिखा दिया भारत को। भारत ने बोला ठीक है भाई, क्रिकेट का मैदान है, सबकी बैटिंग आती है, ऐसी बात तो नहीं है कि तुम्हारी बैटिंग आएगी हमारी नहीं आएगी। मैच में जीते हारे बात की बात है, बैटिंग दोनों की आती है। अब इंडिया की बैटिंग है, इंडिया ने बोला कि तिब्बत के तीस जगहों के हम दोबारा नामकरण करेंगे और हम उनको अलग नाम देंगे। अगर भारत इनको ओरिजिनल Tibet नेम्स दे देता है, जो कि मुझे लगता है लाइकली है, क्योंकि उन्होंने काफी जगहों के नाम बदल दिए दोस्तों, एक्स था वाई कर दिया, उनको सिनेसाइज कर दिया, यानी कि उनको चाइनीज बना दिया। यही चीज china कर रहा है कुरान के साथ। और सत्तावन के सत्तावन मुसलमान देश हैं दुनिया में, सब चुप हैं, कोई कुछ नहीं कह रहा चाइनीज को, क्योंकि पैसा बोलता है यार, डॉलर बोलता है, जाहिर सी बात है। पाकिस्तान सबसे बड़ा रेसिपिएंट है of Chinese investment and aid, Pakistan कुछ नहीं बोलता। और यहां पे इस्लाम का किला बना हुआ है Pakistan, only Muslim country to have nuclear weapons. लेकिन जब china कुरान बदल देता है, और china क्या कह रहा है पता है आपको कुरान को लेके, दिमाग देखो चाइनीज का, वो कह रहा है कि यार जो कुरान है उसके अंदर कोई चाइनीज कैरेक्टर है नहीं यार, ये सारे अरबी हैं इसके अंदर, ऐसा कैसे हो सकता है? जितने भी लोगों का जिक्र करा हुआ है उसके अंदर, उसमें चाइनीज को है नहीं, इसमें चाइनीज कैरेक्टर डालो। अब लोगों ने समझाने की जो इमाम इमाम थे उन्होंने बताया साहब कैसी बेहुदा बातें कर रहे हैं आप, जब पूरी जो कहानी है वो अरब एरिया की है, उस जमाने में सऊदी तो नहीं होता था, सऊदी तो एक फैमिली है, सऊद फैमिली, जिसके नाम से मॉडर्न सऊदी अरेबिया बना है, लेकिन उस जमाने में जो एरिया होता था पूरा, राइट, ये पूरा हिजाज का एरिया है, पूरा ये अरेबियन पेनिनसुला वगैरह, ये तो पूरी कुरान शरीफ तो वहां की कहानी है, पूरी वहां की स्टोरी है, या फिर द लार्जर मिडिल ईस्ट, उसके अंदर कई और पैगंबरों का भी जिक्र है जो पहले आए थे, चाहे वो दाऊद हैं, चाहे इब्राहिम हैं, चाहे वो मूसा हैं, चाहे वो कोई भी है, मतलब तो सबका जिक्र है कुरान शरीफ में। तो बोला कि साहब ये तो लार्जर इस एरिया का है, उसका china का क्या लेना देना, नहीं डालो उसमें। उन्होंने टेन कमांडमेंट्स बदल दिए, क्रिश्चियंस के जो टेन कमांडमेंट्स हैं ओल्ड टेस्टामेंट में, वो मोजेस गए थे लेके पहाड़ के ऊपर, वो टेन कमांडमेंट्स पूरा पत्थर पे लिख कर फिर तोड़ दिया। उन्होंने बोला इसमें दो चार और लिखो, वो कह रहा है इसमें शी जिनपिंग की तारीफ करो। अब जो शिंजियांग प्रोविंस में मस्जिद है वहां पे इमामों को बोल रखा है, पहले तो इमाम, ये देखिए फोटोग्राफ दोस्तों, ये डांसिंग इमाम्स की फोटोग्राफ है, ये मैं पहले भी इसका जिक्र कर चुका हूं। ये डांसिंग इमाम क्या होते हैं? बोला कि साहब सबसे पहले एक बात बताओ कि इस्लाम में क्या हराम है। तो इमामों ने बोला साहब सुअर खाना हराम है, शराब पीना हराम है, नाच गाना हराम है। तो इमामों को इन लोगों ने इकट्ठा करा। Chinese, look at the criminal mind of the Chinese, इनका जो क्रिमिनल माइंड है चाइनीज का वो देखिए।
इन्होंने सबसे पहले इमामों को सुअर खिलाया, इमामों को शराब पिलाई, जो जो हराम था इन्होंने करवाया। फिर इन्होंने म्यूजिक लगवाया, चाइनीज म्यूजिक, और इमाम्स को बोला तुम डांस करो। ये जो फोटोग्राफ आप देख रहे हैं ये वही इमाम है जिनको जानबूझ के सुअर खिला के, शराब पिला के इनको नचवाया है। डांसिंग इमाम्स, आप जाके गूगल में जाइए और डांसिंग इमाम्स ऑफ china करके आप गूगल में इमेजेस पे जाइए, आपको ऐसी फोटोग्राफ पचास दिख जाएंगी। और उन्होंने डलवाई गूगल पे कि दुनिया को दिखाओ कि हम ये, तो ये china कर रहा है। लेकिन क्या कोई मुस्लिम देश बोलता है? नहीं बोलता। china इतना सेंसिटिव है, इतना ज्यादा सेंसिटिव है। अब इंडिया अगर रीनेम करता है तो china के साथ रिश्ते खराब हो जाएंगे। ये बात आप मान के चलिएगा कि china के साथ रिश्ते खराब हो जाएंगे। china कुछ भी कर सकता है। china ने अभी एम्बेसडर अपना नेम करा है, कई समय तक खाली था, फिर china बोलेगा हम अपने एम्बेसडर को रिकॉल करना है, कर लो भाई, कर लो, हमें खाना नहीं मिलेगा शाम का अगर तुम्हारा एम्बेसडर तुमने रिकॉल कर दिया। डिमार्च दे देगा, दे दो, हम भी अपना एम्बेसडर रिकॉल कर लेंगे, कहानी खत्म, हम भी तुम्हें डिमार्च दे देंगे, कहानी खत्म हो गई। फिर क्या होगा, फिर क्या होगा दोस्तों? सबसे बड़ी बात जो भारत ने करी है, भारत ने तिब्बत का सवाल दोबारा खोल दिया डिस्कशन के लिए। अगर भारत रीनेम, देखिए china Arunachal Pradesh की जमीन चाहता है, ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन तिब्बत के बारे में कोई सरकार बोलती नहीं है। यूएस गवर्नमेंट तिब्बत के बारे में ज्यादा कुछ नहीं बोलती दोस्तों। एक दो उन्होंने कानून साजी करी होगी, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, लेकिन यूरोप भी चुप है। मुसलमान देश तो गूंगे हैं इस मामले में भाई, सत्तावन के सत्तावन एकदम गूंगे हैं। उनसे पूछो क्या हो रहा है वहां पर, ऐसे हो जाते हैं वो china से, ऐसा हाल है इनका। खास तौर से जो इस्लाम का किला है पाकिस्तान, वो तो बिल्कुल ही उसके मुंह में दही जम जाता है। यहां पे भारत कह रहा है कि तिब्बत में तीस जगह हैं जिनको हम रीनेम कर देंगे, हम उनका नाम नया कर देंगे, यानी कि ओल्ड नेम्स, नया नहीं मतलब कि इंडियनाइज नहीं, old Tibet names will be given. I think that is the, that is going to be the answer that India will give China, old Tibetan names. इससे क्या होगा कि दुनिया भर के सामने टिबेटन क्वेश्चन दोबारा एक बार सामने आ जाएगा कि अवैध कब्जा है, जो टिबेटन ऑटोनोमस रीजन है या Tibet Autonomous Region है, टी ए आर जो बोलते हैं, राइट, उसको एक डिग्री ऑफ फेक ऑटोनॉमी दे रखी है china ने। फेक ऑटोनॉमी पूरी तरीके से china कंट्रोल करता है, पूरी तरीके से, और ये इनके लिए स्ट्रेटेजिकली बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो china कुछ कर भी नहीं सकता, china चुपचाप रहता है इस मामले में कि ठीक है ये हमने कर लिया, अब इसके बारे में बात मत करना, चुप रहो। China does not like conversation on Tibet. आप कभी भी देखना, जहां पे भी चाइनीज प्रेसिडेंट गया, अगर वेस्टर्न कंट्रीज में गया या इंडिया कभी आया, तो टिबेटन प्रोटेस्टर झंडा लेके उसको सामने झंडा दिखाते हैं कि तुम्हारा स्वागत नहीं है, तुम भागो यहां से, तुम डकैत हो। तो शी जिनपिंग बड़ा ये फेस करता है, इसलिए शी जिनपिंग ज्यादा ट्रैवल नहीं करता टू वेस्टर्न कंट्रीज। वो रूस चला जाएगा, एक दो जगह चला जाएगा, but he will generally not travel so much outside because a lot of protesters are coming out on the road now.
मुझे लगता है भारत की ये डिप्लोमेटिक बहुत बड़ी जीत है और चीन ने ये भारत को आइडिया देके अच्छा ही करा। भाई तुमने अरुणाचल का नाम कुछ और रख दिया, तुमने अरुणाचल में जगह का नाम कुछ और रख दिया, भारत को कोई फर्क नहीं पड़ा, दुनिया ने बातचीत नहीं करी, क्योंकि Arunachal is not a talking point, Arunachal is a part of India और दुनिया में कोई भी इसको डिस्प्यूट नहीं करता, तो वो टॉकिंग पॉइंट है ही नहीं। आप अरुणाचल का कुछ नाम रख दो, कल आप उत्तराखंड का कुछ और नाम रख दो, आप लद्दाख का कुछ और नाम रख दो, हिमाचल का रख दो, सिक्किम का रख दो, कौन पूछ रहा है, china कौन पूछ रहा है। लेकिन अगर भारत तिब्बत का नाम रख तो सारे जितने भी हॉलीवुड के सेलिब्रिटीज हैं जो टिबेटन फ्लैग्स अपने घर में लगाते हैं और बड़ी शान से, रिचर्ड गेयर टाइप के जो बड़े सॉलिड सपोर्टर हैं टिबेटन कॉज के, वो लोग क्या करेंगे? सबको हवा मिल जाएगी और china की थू-थू होगी दुनिया में।